सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी आंगनवाड़ी वर्कर्स का poshan tracker App की एक नई वीडियो में। तो आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। जैसे कि आंगनवाड़ी वर्कर्स का काफ़ी सारा कमेंट आया हुआ है कि मान लीजिए कोई बच्चा जो है वो छः वर्ष का अभी नहीं हुआ है और उस बच्चे को उसके पेरेंट जो है किसी गवर्नमेंट स्कूल या प्राइवेट स्कूल में उसका एडमिशन करा देते हैं, तो उस बच्चे को हम लोग poshan tracker App से कैसे डिलीट करेंगे, इसके लिए क्या हमें एल एस की आईडी से डिलीट करना होगा या poshan tracker App से हम खुद ही उसको डिलीट कर पाएंगे, इसके रिगार्डिंग आपको इस वीडियो में पूरी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। तो आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास है, वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा। अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आती है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए चलते हैं poshan tracker App पे। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि हमने poshan tracker App यहाँ पे ओपन कर रखा है और सबसे पहले हम लोग चलते हैं बेनिफिशरी वाली कैटेगरी में, जहाँ पे छः साल के जो बच्चे हैं उस कैटेगरी को हम लोग पहले ओपन करेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे तीन वर्ष से छः वर्ष का बच्चों की कैटेगरी है। और जैसे कि आपको बता दें कि अगर कोई भी बच्चा छः साल का हो जाता है तो उस बच्चे को आप लोगों को डिलीट करने की ज़रूरत नहीं होती है। एक सिस्टम के अनुसार आपके जो बच्चे हैं वो ऑटोमेटिक ही यहाँ से छः इयर्स हो जाने पे वो यहाँ से रिमूव हो जाते हैं। बट कंडीशन कभी-कभी ये आता है कि बच्चों के जो पेरेंट्स हैं वो उस बच्चे को छः साल से पहले ही किसी प्राइवेट या गवर्नमेंट स्कूल में उसका एडमिशन करा देते हैं। तो उस कंडीशन में हम लोग बच्चों को आ, कैसे डिलीट करेंगे, आइए उसके बारे में आपको बताते हैं। जैसे कि सबसे पहले हम इस कैटेगरी को ओपन करेंगे, ठीक है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे कि किस बच्चे को आपको यहाँ से हटाना है। जैसे कि आप उस बच्चे को चयन करेंगे। मान लीजिए हम इस बच्चे को देख रहे हैं कि इस बच्चे का जो नाम है आदित्यानंद कुमार, उसके नाम के आगे जो थ्री डॉट है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको आयु भी दिखाई देगा कि ये बच्चा कितने वर्ष का हुआ है, यानी कि फाइव इयर्स इलेवन मंथ का ये बच्चा हो चुका है। अगर इस बच्चे को आ, हटाना हो या फिर किसी भी बच्चे को हटाना हो जो उसका एडमिशन किसी दूसरे स्कूल में हो गया हो, तो उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पे थ्री डॉट का जो ऑप्शन है बच्चे के नाम के आगे उस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो प्रोफाइल अपडेट का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो प्रोफाइल अपडेट में आने के बाद यहाँ पे नाम और बच्चे के माता का आधार संख्या, डेट ऑफ बर्थ, सारा कुछ यहाँ पे पूरा डिटेल्स आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे बच्चे का जन्म तिथि भी देखने को मिल जाएगा कि इस बच्चे का जो छः साल है वो कितना दिन पूरा होने वाला है। अगर वो बच्चा छः साल से पहले ही किसी प्राइवेट या सरकारी स्कूल में उसका एडमिशन हो गया है, आपको करना कुछ नहीं है। यहाँ पे जो एक ऑप्शन दिया गया है is the child going to school, बस इसी ऑप्शन को आप लोगों को यूज़ करना है। अगर कोई बच्चा छः साल से पहले ही उसके पेरेंट्स किसी प्राइवेट या सरकारी स्कूल में उसका एडमिशन करा देते हैं। तो करना कुछ नहीं है, सिर्फ आपको यहाँ पे हाँ वाले पे क्लिक करना है। जैसे कि ये बच्चा जो है वो दूसरे स्कूल में जाने लगा है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद नीचे आपको आना है और यहाँ पे आपको सबमिट करे यानी सुरक्षित करे वाले पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये जो बच्चा है उसको अपडेट कर दिया जाएगा और इस बच्चे को इस poshan tracker App से हटा दिया जाएगा। तो इस प्रकार से किसी भी बच्चे को अगर कोई पेरेंट्स उसका एडमिशन किसी दूसरे स्कूल में करा देते हैं तो इसी प्रकार से आप लोग ईजिली यहाँ पे poshan tracker App में आके उसको यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। आपको यहाँ पे एल एस की आईडी या सी डी पी ओ की आईडी से डिलीट करने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग सिर्फ यहाँ पे आइएगा और ये वाला जो ऑप्शन है उसको आप लोग क्लिक कीजिएगा, ठीक है। क्लिक करने के बाद ये जो बच्चा है वो यहाँ से हट जाएगा। तो I hope आप लोगों को आज के इस वीडियो से जानकारी मिल गई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिए और चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।